गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं Suman YouTube channel India old age में आपका स्वागत करती हूँ। देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम सामवेद के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, वेदों के बारे में हमने पहले से पढ़ लिया है और आपका ऋग्वेद और यजुर्वेद भी हमने पढ़ लिया है। अब अगला वेद आता है सामवेद। तो देखिएगा, वेद कितने हैं? वेद चार हैं। कौन कौन से? ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। ठीक है, तो जो वेद है ये प्राचीन भारत के साहित्य हैं तथा हिंदुओं के धर्म ग्रंथ भी हैं। वेद सबसे प्राचीन ग्रंथों में से एक है और जो वेद है इनको अपौरुषेय और श्रुति भी कहा गया है। क्यों? क्योंकि अपौरुषेय तो इसलिए कहा गया है क्योंकि ये किसी व्यक्ति द्वारा नहीं रचे गए, और श्रुति इसलिए कहा गया है क्योंकि वेदों का ज्ञान है वो सुनकर ग्रहण किया गया है। ऋषि प्राचीन काल में क्या है कि ऋषि लोग हैं वो किसी भी मतलब वन में किसी भी एक जगह बैठ के और अपने शिष्यों को ज्ञान की बातें कहते थे और वही सुनकर ज्ञान ग्रहण किया जाता था। उन्हें वही सब बातें बातें वेदों में हैं, इसलिए वेदों को श्रुति ज्ञान भी कहा गया है। वेद शब्द का अर्थ ज्ञान होता है। वेदों में भारत का प्राचीन सामवेद, सॉरी, वेदों में भारत का प्राचीन ज्ञान सुरक्षित है। ठीक है, और अब इस वीडियो में हम सामवेद के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा, सामवेद में साम शब्द का अर्थ है गान, अर्थात हम कह सकते हैं कि सामवेद में ऋग्वैदिक मंत्रों को गाने योग्य बनाया गया है। इसमें 1875 ऋचाएं हैं तथा 75 सूक्तों को छोड़कर शेष सूक्त हैं वो ऋग्वेद से लिए गए हैं। और ऋग्वेद के बारे में हम पहले भी पढ़ चुके हैं। ऋग्वेद सबसे प्राचीन वेद है और सबसे पवित्र वेद भी माना गया है। ठीक है, तो पहले वाले वीडियोज को देखिएगा, वहाँ पे आपको ऋग्वेद के बारे में संपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी। इसे प्राचीन भारतीय संगीत शास्त्र भी कहा जाता है। सामवेद का प्रमुख देवता सविता अर्थात सूर्य है, किंतु सूर्य के अलावा इंद्र तथा सोम का भी वर्णन मिलता है। तो सामवेद है, इसमें प्रमुख देवता तो सूर्य को कहा गया है, सविता को कहा गया है, लेकिन इंद्र तथा सोम का भी वर्णन हुआ है। सामवेद को भारतीय संगीत का मूल माना जाता है। ठीक है ना, तो भारतीय संगीत का मूल सामवेद को माना गया है। इस वेद का प्रथम दृष्टा वेदव्यास के शिष्य जैमिनी को माना गया है। अनुष्ठान और हवन के समय सामवेद के मंत्र गाए जाते हैं। तो जब भी कोई हवन होता है, कोई अनुष्ठान होता है, उस समय सामवेद के जो मंत्र हैं वो गाए जाते हैं। सामवेद के दो भाग हैं, आर्चिंक सामवेद और गान सामवेद। ठीक है, सामवेद की तीन वाचनाएँ या संहिताएँ हैं, वो कौन कौन सी है? कौथुम संहिता, रामायणीय संहिता, जैमिनीय संहिता। तो आपकी कौथुम संहिता ये गुजरात से मिली है, रामायणीय संहिता महाराष्ट्र से, जैमिनीय संहिता कर्नाटक से। सामवेद के पुरोहित, तो सामवेद के जो पुरोहित हैं वो उद्गाता या उदा या उदात्री कहलाते हैं। ठीक है। श्री कृष्ण, वेदों में मैं सामवेद हूँ, ये वाक्य किसका है? वेदों में मैं सामवेद हूँ, श्री कृष्ण का। सामवेद का उपवेद है गंधर्व वेद। सामवेद के ब्राह्मण ग्रंथ है पंचविश ब्राह्मण, जिसको ताण्डव भी कहा गया है, षड्विश ब्राह्मण, जैमिनीय ब्राह्मण और छांदोग्य ब्राह्मण। ये चीजें याद रखने योग्य हैं क्योंकि एग्जाम में इनसे रिलेटेड क्वेश्चन बहुत बार, कई बार पूछे गए हैं। सामवेद के उपनिषद, छांदोग्य उपनिषद जो कृष्ण और विष्णु से संबंधित है, और एक आपका दूसरा है केन उपनिषद। अब देखिएगा सामवेद जो वेद है उससे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य। साम का अर्थ संगीत अथवा गान होता है। इसमें यज्ञों के अवसर पर गाए जाने वाले मंत्रों का संग्रह है। जो व्यक्ति इन मंत्रों को गाता है उसे उद्गाता कहा जाता था। सामवेद के दो प्रधान भाग हैं। प्रथम भाग में छह तथा द्वितीय भाग में नौ प्रपाठक या अध्याय हैं। सामवेद का प्रथम दृष्टा वेदव्यास के शिष्य जैमिनी को माना जाता है। कालांतर में इसका विस्तार आचार्य सुकर्मा ने किया। सामवेद की प्रमुख शाखाएँ हैं कौथुम, जैमिनीय और रामायणीय। सामवेद में कुल 1875 ऋचाएँ हैं। इनमें मात्र 75 ही नहीं हैं, अन्य ऋग्वेद से ली गई हैं। प्राचीन ग्रंथों में सामवेद के गौरव की गाथा मिलती है। बताया गया है कि जो साम को जानता है वही वेदों के रहस्य को जानता है। गीता में भगवान कृष्ण ने अपने को वेदों में मैं सामवेद कहा है। ऋग्वेद तथा अथर्ववेद में भी साम की प्रशंसा मिलती है। ऋग्वेद और जो अथर्ववेद हैं इनमें भी साम की प्रशंसा मिलती है। सामवेद को भारतीय संगीत शास्त्र का मूल कहा जा सकता है। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने सामवेद के बारे में पढ़ा और इतिहास के बारे में आपको और भी नई नई जानकारी प्राप्त करनी हो तो हमारे YouTube channel India old age को आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। धन्यवाद।